मतगणना के पहले भोपाल में 28 नवंबर को लगेगा कांग्रेस प्रत्याशियों का जमावड़ा, जानिए क्या है वजह। नमस्कार, मैं हूं अंजना और आप देख रहे हैं the khabardar news. आइए शुरुआत करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर से। मध्य प्रदेश कांग्रेस कमेटी ने अपने प्रत्याशी और उनके चुनावी एजेंट को 28 नवंबर को भोपाल तलब किया है। यहां पर मतगणना के दौरान बरती जाने वाली सावधानियों को लेकर प्रशिक्षण दिया जाएगा। यह प्रशिक्षण दो चरणों में होगा। मध्य प्रदेश के सभी कांग्रेस प्रत्याशियों को पत्र भेज दिया गया है। इस बार मध्य प्रदेश के विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी यानी बीजेपी के साथ साथ कांग्रेस भी मतगणना को लेकर काफी सतर्कता बरत रही है। मतगणना के पहले कांग्रेस कमेटी ने प्रत्याशियों के साथ साथ दो अनुभवी चुनावी एजेंटों को प्रशिक्षण देने की कार्य योजना तैयार की है। मध्य प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सचिव मकसूद अली ने बताया कि 28 नवंबर को भोपाल में प्रशिक्षण दिया जाएगा। कांग्रेस प्रत्याशी माया त्रिवेदी के मुताबिक उन्हें प्रदेश कांग्रेस कमेटी का पत्र प्राप्त हुआ है, जिसमें उल्लेख किया गया है कि दो चरणों में प्रशिक्षण दिया जाएगा। इनमें पहला चरण सुबह 11 बजे से दोपहर 1:30 बजे तक रहेगा, जबकि दूसरा चरण में 2:30 बजे से 5 बजे तक प्रशिक्षण दिया जाएगा। कांग्रेस कमेटी में किया गया ये उल्लेख। प्रदेश कांग्रेस कमेटी द्वारा पत्र में स्पष्ट उल्लेख किया गया है कि जो एजेंट विधिक संबंधी कार्रवाई में महत्वपूर्ण जिम्मेदारी निभा सकते हैं, ऐसे एजेंटों को प्रत्याशी अपने साथ लेकर भोपाल पहुंचे। मतगणना के दौरान कई बार विवाद की स्थिति भी निर्मित हो जाती है। ऐसी स्थिति में प्रत्याशियों और उनके एजेंट को क्या करना चाहिए, इस संबंध में भी प्रशिक्षण के दौरान जानकारी दी जाएगी। यह भी बताया जाएगा कि प्रत्याशी और उनके प्रशिक्षण लेने वाले एजेंट अपने अपने विधानसभा क्षेत्र के एजेंट को भी मतगणना के दौरान बरती जाने वाली सावधानियों को लेकर जानकारी देंगे। राजनीतिक दलों के कई उम्मीदवार ऐसे भी हैं जो पहली बार चुनाव लड़ रहे हैं। ऐसे प्रत्याशियों और पहली बार काउंटिंग में जाने वाले एजेंट को प्रशिक्षण लेना अति आवश्यक है। बीजेपी की ओर से भी इस प्रकार का प्रशिक्षण दिया जा रहा है। हालांकि अभी बीजेपी की ओर से विस्तृत जानकारी सामने नहीं आई है। अब तक के लिए बस इतना ही। फिर मिलते हैं एक ऐसी ही बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए the khabardar news.
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।